मध्यप्रदेश की चुनावी राजनीति कर्नाटक की राह पकड़ती दिखाई दे रही है। कर्नाटक में ठेकेदारों ने 40 प्रतिशत कमीशन लेने के आरोप अधिकारियों और नेताओं पर लगाए थे। आरोप कांट्रेक्टर एसोसिएशन का था। मध्यप्रदेश के ठेकों में 50 प्रतिशत कमीशन बांटने का आरोप लगाया जा रहा है। पेटी कॉन्ट्रैक्टरों के कथित एसोसिएशन के नाम से ज्ञानेन्द्र अवस्थी नामक व्यक्ति ने इसकी शिकायत मध्यप्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को एक पत्र लिखकर की है। साथ ही मामले की जांच कराने का आग्रह भी किया है। इस पत्र में ही पचास प्रतिशत कमीशन बांटने का आरोप लगाया गया है। पत्र पर जिस व्यक्ति के हस्ताक्षर है वह अभी तक सामने नहीं आया है, लेकिन सियासत में भ्रष्टाचार का मामला जोर पकड़ता दिखाई दे रहा है। कमीशन कहां कैसे बढ़ता है उसके बारे में पूर्व मुख्यमंत्री digvijay singh का बयान भी सामने आया है। मामला तोड़ पकड़ा priyanka gandhi के ट्वीट के बाद। priyanka gandhi ने अपने ट्विटर में लिखा कि कर्नाटक में bjp की भ्रष्ट सरकार चालीस प्रतिशत कमीशन वसूल करती थी। मध्यप्रदेश में bjp भ्रष्टाचार का अपना रिकॉर्ड तोड़कर आगे निकल गई है। अब मध्यप्रदेश की जनता पचास प्रतिशत कमीशन वाली bhajpa सरकार को सत्ता से हटाएगी। priyanka gandhi ने अपने ट्विटर के साथ एक समाचार पत्र में छपे समाचार की कटिंग लगाई है। पेपर की कटिंग की हेडिंग सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है। priyanka gandhi के इस ट्वीट के बाद bhajpa हमलावर है। गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने priyanka gandhi पर कई कटाक्ष किए। वहीं bhajpa प्रदेश अध्यक्ष बी डी शर्मा ने कहा कि digvijay singh और कमलनाथ ने अपने राष्ट्रीय नेतृत्व से गलत बयानी कराई है, लेकिन पत्र में उल्लेखित पेटी कॉन्ट्रैक्टरों के आरोप पर कोई खुलकर नहीं बोला। अब पेटी कॉन्ट्रैक्टरों का क्या आरोप है यह भी जान लीजिए। पेटी कॉन्ट्रैक्टरों ने लिखा है कि पुराने लंबित भुगतान के लिए सरकार कोई बजट आवंटित नहीं कर रही है, इस कारण विभागीय अधिकारी भुगतान को टाल रहे हैं। पत्र में लिखा है कि कुछ दलाल किस्म के लोग पचास प्रतिशत कमीशन लेकर भुगतान करा रहे हैं। पत्र में सबसे चौंकाने वाली बात यह लिखी है कि पेटी कांट्रेक्टर एसोसिएशन अपने लंबित भुगतान के लिए मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan से मिले थे। मुख्यमंत्री ने पूरी बात सुनने के बाद ओएसडी को फोन लगाकर भुगतान कराने के निर्देश दिए। पत्र में जो सबसे गंभीर बात है वह यह है कि ओएसडी ने चुनावी वर्ष का हवाला देते हुए भुगतान की जाने वाली राशि पर पचास प्रतिशत पार्टी के लिए खर्च करने की बात की। यहाँ सवाल यह है कि वो ओएसडी कौन है जिसने कथित कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन से इस तरह की बात की। इस गंभीर आरोप के बाद शिकायतकर्ता ज्ञानेन्द्र अवस्थी सामने क्यों नहीं आ रहे हैं? मध्यप्रदेश सरकार पेटी कॉन्ट्रैक्टरों को सीधे कोई काम नहीं देती। सड़क पुल पुलिया का काम पैकेज में करवाया जाता है, जिस कारण काम सभी बड़े-बड़े ठेकेदारों को मिलता है। फिर बड़े ठेकेदार इन छोटे स्थानीय ठेकेदारों को काम दे देते हैं। भुगतान सरकार से पैसे मिलने के बाद होता है। इस पूरी प्रक्रिया में मूल ठेकेदार अपने पास सिर्फ मुनाफे की दस प्रतिशत रकम रखता है, बाकी काम पेटी कॉन्ट्रैक्टर करता है। इस तरह का दावा पत्र में किया गया है। इसमें कमीशन बांटने का भी काम शामिल है। Power Gallery के लिए भोपाल से तनीषा जैन।